आज इस वीडिव में बात करेंगे point stable के बारे में कौन सी टीम रहेगी कौन सी टीम जाएगी बाहर तो वीडियो में लाज तक बने रहेों कौन सी टीम qualify करने की दाबेदारी पेश करती तो सारा चीज बताएंगे और क्या पाकिस्तान बंगलादेश कोलिफाइक कर पाएगी क्या इंडिया बने रहेंगे 2020 वर्ल्ड कप में सारा चीज बताएंगे इस वीडियो में तो वीडियो को चरा सभी इसकिप मत करना तो सबसे पहले मैं बता दू छेना नंबर को तीन मेच खेला जाना है सबसे पहला जो मेच में मेच सबसे पाकिस्तान बंगलादेश को एक सास्स बनजाएगा आप ये दोनों में से पाकिस्तान बंगलादेश में से जो भी टीम जीते गी वह नहीद रावन कर जाएगा लेकिन अगर सौत फिर का जीत जाती है नदरलेंड से तो फिर ये दोनों का अब बात रगी टीम इंडिया के जो की इंडिया टीम है और हमारी भी टीम है तो वो टीम के बारे में बात कर ले तो जीम बाबरे से अगर मेच जीत जाती है तो भी ठीक है अगर बारिश के खारण भी हो जाता है फिर भी कॉलिफाइकर अब बात कर लेते हैं पॉइंट स्टेबल के बारे में इंडिया का चार मेच खेलें जिनमें तीन मेच जीते हैं और एक मेच में हार का सामना करना पड़ा इस तरीके से उनका पॉइंट कुल 6 हो जाता है और नेट रांड रेट 0.730 का है अब बात कर लेते हैं सौत फिर का क्या इन्होंने भी चार मेच खेलें जिसमें दो मेच जीते हैं एक मेच बार इसके कारण रद हो गया था जिसके बदले इनको एक पॉइंट दिया गया था इनका नेट रन रेट 1.441 है अब पाकिस्तान और बंगलादेश का बात कर लेते हैं क्योंकि जिमबाबरे और नदरलेंड तो अल्रेडी बाहर हो चुके हैं पाकिस्तान के बारे में बात कर लेते हैं पाकिस्तान जो की चार मेच खेली है और इनकी टीम सिर्फ दो ही मेच जीत पाई और दो मेच में इनको हार का सामना करना पड़ा है और इस तरीके से इनक 1.276 का नेट रन रेट है अभी बात कर लेते हैं कि सौत फिर्खा नेदरलेंड से अगर हार जाती है तो ही यह दोनों का चांस बनेगा नहीं तो सौत फिर्खा क्वालिफाई कर जाएगी इंदिया तो अल्रेडी लगभग कर चुकी है आपको वीडियो कैसे लगी स्क्राइब जबर कर देना फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई टाटा गुड़ बाई गया